नमस्कार, Vinay Classes की ऑनलाइन क्लास में एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। dhvajank vidhi se bhag करना है, ठीक है। इसमें कुछ चीज़ों का हमें ध्यान रखना है, जैसे क्या क्या है। देखो, हम जानते हैं कि हमें भाग जो है वो इस नक्शे के अनुसार करना है। इसमें तीन कॉलम है, ये पहला, ये दूसरा और ये तीसरा कॉलम। यहाँ ऊपर भाग में आपके एक तो आता है ध्वजांक, ठीक है, और एक आएगा मुख्यांक। अभी आपको बताऊंगा आपको कैसे ध्वजांक लेना और कैसे मुख्यांक लेना है, ठीक है। दूसरे कॉलम में आपका भाजक आएगा और तीसरे कॉलम में भी आपका भाजक आएगा, लेकिन भाजक के कौन से आएंगे, पीछे वाले अंक आएंगे, पीछे के अंक। अब देखो पीछे के अंक कौन से, जितना ध्वजांक होगा, जितने ध्वजांक में जो ध्वजांक के अंक होंगे उतने ही यहाँ पीछे अंक आ जाएगा, किसमें से, भाजक में से। समझ गए? तो ये मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा। अब आपको आगे की बात समझाते हैं। जैसे पहला प्रश्न यानी बारहवां प्रश्न देखो क्या है, पैंतालीस चार हजार पाँच सौ बत्तीस में आपको भाग देना है एक सौ बारह का, ठीक है। तो अब क्या करना, देखो एक सौ बारह है, उसमें अपने को क्या है, पीछे का ये जो दो है उसको हमें लेना है ध्वजांक के रूप में, ठीक है। और आगे का जो ग्यारह है उसको थोड़ा इधर साइड में लिखना है ताकि ये एक सौ बारह दिखे अपने को, है ना। तो ये आपका ऊपर वाला तो क्या हो गया, ध्वजांक हो गया, और नीचे वाला क्या हो गया, मुख्यांक हो गया। अब मुख्यांक का आपको हमेशा क्या देना है, भाग देना है, और ध्वजांक से आपको क्या करना है, संशोधन करना है। ये याद रखना एक शब्द, संशोधन। और संशोधन कब करते हैं, जब अपन भाग के बाद में जब अपने पास नया भाज्य आता है तब अपने को क्या करना होता है, संशोधन करना होता है। अब ध्वजांक में कितना अंक है, एक अंक है, तो जो भाजक है उसका एक अंक तीसरे कॉलम में आएगा, पीछे वाला कितना आ गया इसमें पीछे दो, तो दो आ गया। ये क्यों आया, क्योंकि ध्वजांक में एक अंक है तो इधर का भाज्य का एक अंक भी पीछे तीसरे कॉलम में आएगा। अब क्या क्या बचा हमारे पास यहाँ पर, चार, पाँच और तीन। उसको थोड़ा दूर दूर लिखना अपने को, जमाना आपको आना चाहिए। अब आपको ये करना कैसे है वो बता रहा हूँ। तो इसमें देखो पहला आपको काम क्या करना है, ग्यारह का भाग देना है चार सौ तिरपन में। हमें पता है कि चार सौ तिरपन तो ज़्यादा हो जाएगा और ग्यारह का भाग अपन चार में भी नहीं दे सकते हैं। क्या कह रहा हूँ समझो, चार सौ तिरपन में भाग देना है, चार तो छोटा हो गया, इसका मतलब मुझे भाग किसका देना पड़ेगा, पैंतालीस में भाग देना पड़ेगा, किसका, ग्यारह का। समझ गए इसको, यानी मुझे पैंतालीस में भाग देना है ग्यारह का, तो भाग कितनी बार जाएगा, चार बार, ग्यारह चौक चौवालीस, चार बार गया और पीछे कितना बचा, एक बचा। शेषफल कितना बचा, एक। यानी मैंने क्या किया, पैंतालीस में ग्यारह का भाग दिया, चार बार गया, चौवालीस आया, पीछे कितना बचा, एक। तो भागफल तो मैंने यहाँ लिखा और शेषफल पीछे लिखा, ठीक है। तो जो भागफल आता है उसको आपको यहाँ लिखना है और जो शेषफल आता है, आपने कितनी संख्या ली थी, पैंतालीस, तो पैंतालीस के आगे आपको शेषफल लिखना है यहाँ पर छोटे अक्षर में, ये आपका शेषफल। क्यों? क्योंकि पैंतालीस का तो मैंने भाग दे दिया, अब जो शेषफल बचा वो आपको तीन और पाँच के बीच में लिखना है छोटे अक्षर के रूप में, ठीक है। यहाँ तक हो गया। अब देखो मेरे पास नई संख्या क्या आई, तेरह। अब तेरह में सीधा ग्यारह का भाग नहीं देना है, तेरह का मुझे संशोधन करना है, यानी जो शेष पास शेषफल के कारण जो नई संख्या बनती है उसका हमें संशोधन करना है। और संशोधन कैसे करना है, जैसे ये तेरह है, ठीक है, यहाँ पर मेरे पास कितना आया, चार, तो इस चार का गुणा किससे करना है, दो से, तो चार दूनी आठ, कितना हो गया, आठ, गुणा करना। अब तेरह में से आठ गए, पीछे कितने बचे, पाँच। ये संशोधन हुआ, इसको कहते हैं संशोधन। अब जो संशोधन करने के बाद में जो नई संख्या आई पाँच, उसमें अपने को भाग किसका देना, मुख्यांक, यानी वापस ग्यारह का भाग देना। अब हमें पता है कि ग्यारह में पाँच में ग्यारह का भाग नहीं जाता, तो नहीं जाता तो कितनी बार भाग दे दो आप, जीरो बार भाग दे दो। तो ग्यारह का जीरो से गुणा, यानी ग्यारह इंटू जीरो बराबर क्या होता है, जीरो होता है, तो जीरो। तो शेषफल वापस कितना बच गया, पाँच, यानी भागफल तो आया जीरो और शेषफल वापस कितना आ गया, पाँच, ठीक है। अब ये जो आपका भागफल आया है जीरो, उसको आपको लिखना है यहाँ पर, और शेषफल देखो तेरह तो अपने कर लिया, अब आगे तो आगे तीसरे कॉलम में आ गए अपन, शेषफल कितना बचा यहाँ पर, बावन। अब सिर्फ संशोधन करके छोड़ देना, आपको आगे भाग नहीं करना है। तो ये चौथी स्टेप में देखो कितनी आई, बावन संख्या आई। अब इसका देखो दो से जीरो से गुणा करो तो कितना आया, जीरो ही आया, ठीक है। तो बावन का बावन ही बचेगा। तो आपका भागफल तो चालीस आया है और शेषफल कितना आया, बावन। ये आपका उत्तर, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न संख्या तेरह। तेरह में क्या देखो, बारह सौ चौंतीस में आपको भाग देना है बयालीस का। तो पहले आपको जमाना आना चाहिए, अगर आपको जमाना आ गया तो उसका भी आपको डेड नंबर मिल जाएगा, ठीक है। भाग किसका देना है, बयालीस का। तो बयालीस का ये जो दो है वो आपको आगे की तरफ ऊपर लिखना है और पीछे की साइड में आपको चार लिखना है। तो ये तो आपका ध्वजांक हो गया और ये क्या हो गया, मुख्यांक हो गया। पहले ये जमाना आ गया। अब ध्वजांक में देखो कितना अंक है, सिर्फ एक अंक है। तो इस पूरी संख्या में से पीछे का जो एक अंक है वो तीसरे कॉलम में आ जाएगा, यानी ये चार जो है वो पीछे आ जाएगा। अब क्या बच गया, एक सौ तेईस, उसको थोड़ा दूर दूर लिखना है। अब पहला स्टेप हमारा क्या है, भाई चार का भाग देना, एक में तो जाएगा नहीं क्योंकि एक छोटा है, तो किसमें देना पड़ेगा, बारह में देना पड़ेगा। तो बारह में हम भाग देंगे चार का, ये पहला स्टेप है। तो चार एकम चार, चार दूनी आठ, चार त्रिया बारह, तीन बार गया, पीछे बचा जीरो। लेकिन ऐसा करने पर क्या होगा देखना, मैंने यहाँ लिख दिया तीन और शेषफल बचा जीरो। अब नई संख्या का क्या करना, संशोधन। तो जीरो तीन में से मुझे घटाने हैं, तीन का गुणा दो से करके, तीन दूनी छः। क्या ये कभी घट सकता है क्या? तीन में से छः घटाएंगे तो माइनस का आएगा, जबकि माइनस का पंगा इसमें हमें चाहिए ही नहीं है ना। तो यहाँ मुझे क्या करना पड़े, यहाँ तीन का तीन बार हमें भाग नहीं देना, हमें भाग देना है दो बार। तो जब मैं बारह में दो का चार का दो बार भाग दूंगा तो चार दूनी आठ, पीछे कितने बचे चार, तो शेषफल कितना बचेगा, चार बचेगा। तो अब यहाँ पर मुझे शेषफल जीरो नहीं लिखना है, शेषफल कितना लिखना है, चार लिखना है। और मैंने भाग कितनी बार दिया, दो बार दिया, ठीक है। ये थोड़ा आप इसको ध्यान रखना, तो ये निरस्त हो जाएगा दूसरा स्टेप। तो तीसरे स्टेप में मेरे पास देखो नई संख्या अब कितनी बन के आई, तैंतालीस, है ना। अब मुझे इस तैंतालीस का संशोधन करना है, तो दो का गुणा दो से करेंगे तो दो दूनी चार, ठीक है। अब तैंतालीस में से चार गए, पीछे कितने बच गए आपके पास में, उनचालीस, ठीक है। इस उनचालीस में जो है अब वापस आपको भाग देना है चार का, तो नौ चौक छत्तीस, पीछे बचा तीन, भाग देना आप, नौ बार जाएगा, शेषफल तीन बचेगा। तो जो भागफल आया उसको हमें यहाँ लिखना है और जो शेषफल आया उसको हमें आगे की तरफ यहाँ पर लिखना है। चलो अब यहाँ तीसरे कॉलम में पहुंचने के बाद खाली संशोधन करके छोड़ना है, भाग नहीं देना है। चलो अब मेरे पास ये चौंतीस आया, चौंतीस में अब नौ का किससे गुणा करना, दो से, तो नौ दूनी अट्ठारह। चलो फिर चार में से चौदह में से आठ गया छः, दो में से एक गया एक, तो भागफल आया आपके पास उनतीस और शेषफल आया सोलह। नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न संख्या चौदह, चौदह में देखो क्या है, अंठानवे छिहत्तर पाँच, भाग देना आपको सतासी का। चलो तीन कॉलम होंगे हमारे पास में। फर्स्ट कॉलम में सतासी, सतासी का सात तो ध्वजांक हो जाएगा और आठ क्या हो जाएगा, मुख्यांक हो जाएगा। फिर उसके बाद में ध्वजांक में कितना अंक है, एक अंक, तो इस भाज्य में पीछे वाला अंक जो पाँच है वो तीसरे कॉलम में आएगा, बाकी पूरे अंक कहाँ आएंगे, बीच में। तो ये हो गया नौ, आठ, सात और छः, ठीक है। पहला स्टेप इसमें क्या होगा कि भाई नौ में मुझे भाग देना, भाग देना है आठ का, तो आठ एकम आठ, पीछे बचा एक, तो भागफल भी एक, शेषफल भी एक, तो भागफल यहाँ आया एक और शेषफल कितना आया एक, वो यहाँ यहाँ लिखेंगे अपन। अब ये कितनी संख्या बन गई अठारह, ये नई संख्या है, इसका संशोधन करना है। संशोधन कैसे करना कि जो हमारे पास भागफल आया एक, उसका ध्वजांक से गुणा गुणा करना है, तो सात एकम सात, तो अट्ठारह में से सात गए, पीछे मेरे पास कितने बच गए ग्यारह। अब जो ये ग्यारह आया संशोधन करने के बाद में, इसमें हमें वापस भाग देना है आठ का, समझ गए। तो भाग कितनी बार जाएगा एक बार, आठ एकम आठ, पीछे बचा तीन, तो भागफल जो आया उसको यहाँ लिखना है और जो शेष फल आया उसको आगे की तरफ यानी यहाँ पर कितना आया तीन, तो ये कितना बन गया सैंतीस। अब ये सैंतीस बना है शेषफल लगाने के बाद, तो इसका क्या करेंगे संशोधन कैसे करना है कि अब की बार भागफल कितना आया एक, तो इस एक का सात से गुणा कराओ तो सात एकम सात, तो सैंतीस में से सात गया कितना बचा तीस। अब संशोधन हो गया है, संशोधन हो गया है, तो संशोधन हो गया तो इसमें वापस किसका भाग दे दो आठ का, तो आठ एकम आठ, आठ दूनी सोलह, आठ त्रिया चौबीस, आठ चौक बत्तीस, ज़्यादा हो गया तो आठ त्रिया चौबीस और पीछे बच गया छः, तो भाग गया तीन बार और शेषफल बच गया छः। अब नई संख्या जो है मेरे पास आ गई सिक्सटी सिक्स, लेकिन इसका क्या करना है संशोधन, यानी भाग माइनस भाग माइनस भाग माइनस, ये स्टेप चलेगा, भाग माइनस भाग माइनस भाग माइनस, समझ गए आप। तो अब छियासठ में से क्या घटाना है कि जो ये नया भागफल आया तीन, उसका सात से गुणा, तो सात त्रिया इक्कीस, तो छियासठ में से इक्कीस घटाओ तो देखो छः में से एक गया पाँच, फिर छः में से दो गए चार, कितना बचा पैंतालीस। अब जो ये पैंतालीस आया है इसमें हमें भाग देना है आठ का, तो आठों पंजे चालीस, पीछे बचा पाँच, तो भाग तो गया पाँच बार और शेषफल भी कितना बच गया पाँच। अब खाली संशोधन करके छोड़ना आपने को, तो ये आपके आठवां स्टेप हो गया। तो ये पचपन और माइनस माइनस क्या करना है कि भागफल कितना आया पाँच, उसका किससे गुणा करना सात से, तो सातों पंजे पैंतीस, घटाएंगे इसको, पाँच में से पाँच गया जीरो, पाँच में से तीन गया दो, तो शेषफल कितना बचा बीस, यहाँ से मैंने कितना घटाया पैंतीस, तो यहाँ पर भागफल तो आया एक हज़ार एक सौ पैंतीस और शेषफल आया बीस, ये आपके आंसर। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या पंद्रह, ठीक है। इसमें देखो मैंने सित्यासी का पूरा पहाड़ा लिखा है ताकि आपको सही तरीके से समझ में आए। चलो देखो, सबसे पहले हमें वही काम करना है, आठ सौ उनासी, ठीक है। तो नौ ऊपर रहेगा और ये जो सत्यासी है मुख्यांक वो यहाँ पर आ जाएगा नीचे की तरफ, यानी मुझे सत्यासी का पहाड़ा चाहिए जो मेरे पास में मैंने यहाँ पहले से लिख रखा है। आपको भी ऐसे ही करना है एग्जाम में। अब ध्वजांक में कितना अंक है? केवल एक अंक, तो इसका भाज्य का पीछे का एक अंक अपने को तीसरे कॉलम में लिखना, वो कितना है? दो। अब यहाँ पर कितने बच्चे वो पूरे अंक लिख दो आप, ये थोड़ा बड़ा कर देता हूँ इसको मैं। क्या बचा? दो, एक, जीरो, एक, पाँच और तीन, दो सौ दस, एक सौ तिरपन हो गया। अब सबसे पहला काम, सबसे पहला काम क्या अपना, दो सौ दस में भाग देना है सत्यासी का, क्योंकि दो छोटा है, इक्कीस भी छोटा है सत्यासी से, तो दो सौ दस, दो सौ दस बड़ा हो गया, तो दो सौ दस में किसका भाग देंगे? सत्यासी का। अब देखो मैंने पहाड़ा है, सत्यासी एकम सत्यासी, सत्यासी दूना एक सौ चौहत्तर, सत्यासी त्रिया दो सौ इकसठ, तो ये ज़्यादा हो जाएगा दो सौ इकसठ, क्योंकि यहाँ पर दो सौ दस ही है। वापस समझा रहा हूँ, दो सौ दस में भाग देना है सत्यासी का, ठीक है। तो कितनी बार जाएगा? दो बार। कितना आया? एक सौ चौहत्तर, घटाएंगे दस में से चार गया छः, ठीक है, और ग्यारह में से तीन गया, ग्यारह में सात गए, पीछे बचे तीन, और एक में से एक गया जीरो, तो भागफल तो आया दो और शेषफल आया छत्तीस, ठीक है। तो जो भागफल आया उसको तो नीचे लिखना है, और जो शेषफल आया छत्तीस उसको इस दो सौ दस के आगे यहाँ पर लिखना है छत्तीस। अब ये कितना बन गया? तीन सौ इकसठ। तो दूसरे स्टेप में क्या करना, तीन सौ इकसठ में से मुझे घटाना है नौ और दो का गुणा करने पर, समझ गए ना। संशोधन कैसे करना कि जो संख्या नई संख्या आई दो तीन सौ इकसठ, उसमें इस ध्वजांक का ये जो भागफल है उससे गुणा कराना, तो नौ दूनी अठारह। तो जैसे ही अपन तीन सौ इकसठ में से अठारह घटाएंगे कितने बचेंगे? तीन सौ तैंतालीस। तीसरा काम, अब इस तीन सौ तैंतालीस में संशोधन हो गया, भाग देना है आपको वापस सत्यासी का। संशोधन होने के बाद में वापस भाग देना, तो भाग देते देखो तीन सौ तैंतालीस में मुझे भाग देना है सत्यासी का, तो सत्यासी का पहाड़ा देखो चार बार बोलने पर तीन सौ अड़तालीस ज़्यादा हो जाता है, तो मुझे कितनी बार बोलना पड़ेगा? तीन बार। तो कितना आया? दो सौ इकसठ। तो तीन में से एक गया दो, फिर यहाँ बचा चार में से छः जाता नहीं, उधार देगा, चौदह में से छः गया, पीछे बचा आठ, और दो में से दो गया जीरो, तो भागफल तीन और शेषफल कितना आया? बयासी। तो भागफल तो तीन यहाँ लिखना है और जो शेषफल आया बयासी उसको आगे लिखना है यहाँ पर, बयासी हो गया ये। अब नई संख्या क्या बन गई हमारे पास? आठ सौ पच्चीस। उसका क्या करना? संशोधन। कैसे करना कि जो हमारा भागफल तीन आया है उसका किससे गुणा कराना? नौ से गुणा कराना। तो नौ एकम नौ, नौ दूनी अठारह, नौ त्रिया सत्ताईस। तो अब तीन सौ पच्चीस में से सत्ताईस गए, पीछे बचे सात सौ अंठानवे।
पांचवा पॉइंट, इस सात सौ अंठानवे में अब भाग देना वापस सत्यासी का। तो सात सौ अंठानवे में भाग देंगे अपन सत्यासी का। तो सत्यासी का पहाड़ है यहाँ पर लिखा हुआ है, है ना। सात सौ अंठानवे देखो सबसे ज़्यादा है, सात सौ तिरासी उसके बाद में कितनी बार जा रहा है, नौ बार। तो नौ बार गया, कितना आया सात सौ तिरासी। तो आठ में से तीन गए पाँच, नौ में से आठ गया एक, सात में से सात गया जीरो। तो भागफल तो आया नौ और शेषफल कितना आया पंद्रह। तो भागफल नौ यहाँ लिखेंगे और शेषफल कितना आया पंद्रह, उसको यहाँ लिखेंगे। ये कितना हो गया एक सौ तिरपन। अगला स्टेप क्या होगा, एक सौ तिरपन में हम घटाएंगे, क्या घटाएंगे, नब्बे नब्बे इक्यासी। अब इस नौ का इस नौ से गुणा कराना है, तो कितना हो गया इक्यासी। तो एक सौ तिरपन में से इक्यासी गया, पीछे बचा बहत्तर। अगला स्टेप संशोधन हो गया, तो भाग देना वापस किसका, सत्यासी का। अच्छा, बहत्तर में भाग देना सत्यासी का। अब ये बड़ा है, बड़ा है तो भाग कितनी बार देना पड़ेगा, जीरो बार। तो गुणा करने पर सत्यासी का जीरो से गुणा करने पर कितना आएगा, जीरो। तो शेष वापस कितना बच गया, बहत्तर। तो यहाँ पर भागफल तो आया जीरो और शेषफल आया बहत्तर। चलो, तो भागफल तो आया जीरो और शेषफल कितना आया बहत्तर, वो कहाँ लिखना, यहाँ पीछे। अब तीसरे कॉलम में आने के बाद हमें केवल क्या करना है, संशोधन। तो ये जो हमारे पास में आया सात सौ बाईस, इसमें से क्या घटाना, जो भागफल आया उसका नौ से क्या करना, गुणा करना। तो नौ इंटू जीरो कितना होता है, जीरो। तो शेषफल कितना बचा सात सौ बाईस, यानी इसमें से जब जीरो घटाएंगे तो सात सौ बाईस ही बचेंगे। तो हमारा जो भागफल है, भागफल वो कितना आया दो हज़ार तीन सौ नब्बे और शेषफल कितना आया, शेषफल आया हमारे पास सात सौ बाईस। तो इस प्रकार से आपको ये प्रश्न करने हैं। यदि मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो, कमेंट करो। Thank you.